नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा standard operating procedure for offline exam registration for students other than final semester diploma engineering and final year diploma pharmacy will start from 14 September 2020। यानी कि इस वाले नोटिस में Standard Operating Procedure जो Offline exam के लिए फॉलो होना है वो दिया हुआ है। और जो बच्चे डिप्लोमा इंजीनियरिंग फाइनल सेमेस्टर के अलावा और साथ में फाइनल ईयर डिप्लोमा फार्मेसी के अलावा हैं, उन बच्चों का रजिस्ट्रेशन 14 सितंबर से शुरू होगा। इस नोटिस को क्लिक करने पे आपके सामने इस टाइप से विंडो खुलेगी। इसमें लिखा है, सितंबर माह की डिप्लोमा परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले छात्रों हेतु ऑफलाइन परीक्षाओं के संचालन एवं उत्तर पुस्तिकाओं को ऑनलाइन जमा करने से संबंधित मानक संचालन प्रक्रिया। यानी कि यहाँ पे गाइडलाइंस दी हुई हैं कि किस टाइप से आपको अपनी आंसर शीट्स अपलोड करनी है और उसके अलावा अगर आप चाहें तो किस टाइप से अपनी आंसर शीट सेंटर पर जाकर जमा कर सकते हैं। 16 सितंबर से शुरू होने वाली ऑफलाइन परीक्षा की स्कैन की गई उत्तर पुस्तिका को rgpvexam.in portal पर अपलोड करने हेतु दिशा निर्देश निम्नानुसार हैं। यानी कि जब आप आंसर लिख लेंगे तो आंसर शीट को स्कैन करने के बाद पीडीएफ में कन्वर्ट करना है और पीडीएफ में कन्वर्ट करने के बाद rgpvexam.in पर अपलोड करना है। उसके लिए दिशा निर्देश यानी डायरेक्शंस नीचे दिए हुए हैं। उत्तर पुस्तिकाओं को अपलोड करने का पोर्टल केवल गूगल क्रोम ब्राउजर में ही कार्य करेगा। यानी कि अगर आपको अपनी आंसर शीट अपलोड करनी है तो केवल गूगल क्रोम ब्राउजर का ही इस्तेमाल करें। 16 सितंबर से आरंभ होने वाली परीक्षा में उपस्थित होने वाले सभी छात्रों को उत्तर पुस्तिका अपलोड करने हेतु rgpvexam.in पर पंजीकरण अनिवार्य है। यानी 16 सितंबर को अगर आप एग्जाम देने वाले हैं तो आपको rgpvexam.in पर रजिस्ट्रेशन करना बिल्कुल कंपलसरी है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन कर लें। रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है वो इस प्रकार है। रजिस्ट्रेशन के लिए rgpvexam.in खोलें, रजिस्टर बटन पर क्लिक करें, अपना एनरोलमेंट नंबर दर्ज करें और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें। फिर विश्वविद्यालय के रिकॉर्ड के अनुसार अपनी जन्मतिथि, डेट, मंथ और ईयर फॉर्मेट में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दर्ज करें। नेक्स्ट बटन दबाएं। उसके बाद अपना पासवर्ड स्वयं बनाएं।
आपके पासवर्ड का साइज़ कम से कम 10 अंकों का होना चाहिए और तो और पासवर्ड में अक्षरों के अलावा कम से कम एक अंक भी होना चाहिए। फिनिश रजिस्ट्रेशन बटन पर उसके बाद क्लिक करना है। इतना करते के साथ ही आपका रजिस्ट्रेशन यानी कि पंजीकरण हो जाएगा। कार्यक्रम के अनुसार समस्त प्रश्न पत्र केवल RGPV diploma dot I N पर छात्र के पोर्टल लॉगिन खाते में उपलब्ध होंगे, यानी कि RGPV diploma dot I N website खोलनी है, वहां पर अपना एनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड डालना है, वहां पर ही आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा। कृपया ध्यान दें कि प्रश्न पत्र पोर्टल अलग है और उत्तर पुस्तिका अपलोड पोर्टल अलग है। इस चीज़ का आप खास ध्यान रखें, क्योंकि प्रश्न पत्र आपको RGPV diploma dot I N के अपने पोर्टल से मिलेगा और आंसर शीट अपलोड आपको करनी है R G P V exam dot I N पर, जो रजिस्टर करने के बाद लिंक आएगा वहां पर। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रथम पाली की स्कैन की हुई उत्तर पुस्तिकाएं छात्र सुबह 11 से दोपहर 3 बजे के मध्य एवं द्वितीय पाली की स्कैन की हुई उत्तर पुस्तिकाएं दोपहर 3 बजे से शाम 6 बजे के मध्य केवल परीक्षा के दिन R G P V exam dot I N portal पर अपलोड कर सकेंगे। यानी जिनका एग्जाम फर्स्ट शिफ्ट में है वो सुबह 11 से दोपहर 3 बजे और जिनका एग्जाम सेकंड शिफ्ट में है वो लोग केवल दोपहर 3 बजे से शाम 6 बजे तक ही अपनी आंसर शीट स्कैन करके अपलोड कर सकते हैं। इस बात का आप खास ध्यान रखें कि अगर फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम है तो 11 बजे से लेकर 3 बजे तक आप आंसर शीट अपलोड कर दें और अगर सेकंड शिफ्ट में एग्जाम है तो 3 बजे से लेकर 6 बजे तक आप आंसर शीट अपलोड कर दें। समय सारणी के अनुसार परीक्षा के दिन प्रश्न पत्र हल करने के पश्चात छात्र को रजिस्ट्रेशन के समय बनाए गए अपने पासवर्ड और नामांकन क्रमांक का उपयोग करके R G P V exam dot I N portal पर लॉगिन करना होगा। यानी टाइम टेबल के हिसाब से एग्जाम वाले दिन आंसर शीट को आपको upload R G P V exam dot I N पर करना है और यहाँ पे लॉगिन करने के लिए आपको अपना एनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे बनाया है उसका इस्तेमाल करना है। R G P V exam dot I N पर लॉगिन करने के बाद पी डी एफ प्रारूप में एकल फाइल में स्कैन की गई उत्तर पुस्तिका को अपलोड करने के लिए एक अपलोड बटन दिखाई देगा। परीक्षा फॉर्म में भरे गए सभी पेपर कोड और संबंधित अपलोड बटन दिखाई देंगे, जिसमें से केवल एक बटन समय सारणी के अनुसार उल्लेखित परीक्षा के दिन और समय सीमा के भीतर सक्रिय होगा।
rgpvexam.in पर जब आप लोग लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर केवल पीडीएफ की एक फाइल अपलोड होगी, इसलिए अपनी आंसर शीट को एक साथ स्कैन करके पीडीएफ फाइल में बना लें और वहाँ पर अपलोड बटन जब दिखाई दे आपको, वहाँ पे आपको जाके आंसर शीट को पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना है। टाइम टेबल के हिसाब से एक समय पर केवल एक बटन एक्टिवेट रहेगा, उसी का इस्तेमाल आपको करना है। प्रत्येक विषय की उत्तर पुस्तिकाओं के रूप में केवल एक पीडीएफ प्रारूप में फाइल को अपलोड करने की अनुमति होगी। स्कैन कर बनाई गई पीडीएफ फाइल का प्रथम पृष्ठ विश्वविद्यालय के पोर्टल rgpvdiploma.in से डाउनलोड किया गया प्रथम पृष्ठ ही होना चाहिए। उत्तर पुस्तिका के पृष्ठों को स्टेपल ना करें। ए फोर आकार के पृष्ठों पर केवल एक तरफा लेखन की अनुमति है। हर सब्जेक्ट की इंडिविजुअल एक ही पीडीएफ फाइल बनेगी। सारे के सारे पेजेस को आप स्टेपल ना करें, एक साथ पेजेस को रखकर आराम से एक एक करके स्कैन करें और उसकी एक फाइल बनाएं। एक सब्जेक्ट के लिए एक फाइल ही आप अपलोड कर पाएंगे। और जो फ्रंट पेज रहेगा उत्तर पुस्तिका का, वो आरजीपीवी ने rgpvdiploma.in पर डाल दिया है। उस फ्रंट पेज को प्रॉपरली पूरा का पूरा अच्छे से देख लें और उसे प्रॉपरली भर लें। उसके बाद ही उसे स्कैन करें और उसके पीछे अपनी आंसर्स को स्कैन करें। ए फोर साइज के पेपर्स पर आप केवल एक तरफ ही लिखें, इसी की अनुमति दी गई है। यदि छात्र उत्तर पुस्तिका को स्कैन करने के लिए स्मार्टफोन का उपयोग कर रहा है तो उम्मीदवार को निम्न में से किन्हीं भी दस्तावेज स्कैनिंग ऐप का उपयोग करके उत्तर पुस्तिका को स्कैन करना होगा। यानी कि आप इन दी गई एप्लीकेशंस के इस्तेमाल से अपनी उत्तर पुस्तिका को स्कैन कर सकते हैं। Adobe scan, Google Drive scanner, document scanner. Document scanner Bharat में बना है, इसीलिए इसको आप लोग प्रेफर करिएगा। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लेंस, कोई भी अन्य ऐप जो आपको सूट करता हो और जो उत्तर पुस्तिका का स्पष्ट स्कैन प्रदान कर, करता हो। नेक्स्ट पॉइंट है, भौतिक स्कैनर का उपयोग करने वाले छात्र को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि स्कैनिंग रेजोल्यूशन 300 डीपीआई से अधिक नहीं होना चाहिए। जब भी कभी आप स्कैन करें तो हमेशा ध्यान दें कि स्कैनर एप्लीकेशंस हमेशा पूछती हैं कि आपको कितने डॉट्स पर इंच पे स्कैन करना है, तो आपको वहां पे 300 से ज़्यादा सेट नहीं करना है, वरना पीडीएफ फाइल बहुत बड़े साइज की हो जाएगी। यदि छात्र RGPV exam dot I N platform का उपयोग करके ऑनलाइन फाइल अपलोड करने में सक्षम नहीं है तो कृपया निर्देशानुसार आंसर शीट कलेक्शन सेंटर की सूची में दर्शाए गए पॉलिटेक्निक महाविद्यालयों में जाकर हार्ड कॉपी जमा करें। अगर आप लोगों को R G P V exam dot I N पर किसी भी तरीके से अपनी आंसर शीट अपलोड करने में दिक्कत आ रही हो तो आप कलेक्शन सेंटर पर जाकर अपनी आंसर शीट जमा कर सकते हैं। उत्तर पुस्तिका का पूर्ण उपयोग करें, अनावश्यक खाली स्थान न छोड़ें। पृष्ठों की संख्या अधिक होने पर अपलोड करने में समस्या हो सकती है। प्रत्येक पृष्ठ पर एनरोलमेंट नंबर एवं पृष्ठ क्रमांक अंकित होना अनिवार्य है। आंसर शीट को पूरे तरीके से आपको इस्तेमाल करना है, कहीं पर भी खाली जगह नहीं छोड़नी है। अगर बहुत ज़्यादा पेजेस होंगे तो अपलोड करने में दिक्कत आ सकती है। आपको हर पेज पर अपना एनरोलमेंट नंबर और पेज नंबर ध्यान से लिखना है। रफ कार्य को अलग से किया जाना चाहिए, जिसे मुख्य उत्तर पुस्तिका के नीचे अपलोड नहीं किया जाना चाहिए। रफ काम के लिए आप अलग से शीट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, उनको स्कैन करके अपलोड नहीं करना है। कृपया सुनिश्चित करें कि सिंगल पीडीएफ फाइल में ही उस विशेष पाली की उत्तर पुस्तिका के सभी पृष्ठ शामिल होने चाहिए, यानी कि एक सेशन में जो आप आंसर शीट लिखेंगे उसके सारे पेज एक ही फाइल में स्कैन हो। सुनिश्चित करें कि स्कैन की गई उत्तर पुस्तिका लैपटॉप, डेस्कटॉप में स्पष्ट रूप से दिखाई दे। तेज अपलोड, फास्ट अपलोडिंग के लिए स्कैन की गई पीडीएफ फाइल का आकार कम रखने की कोशिश करें, लेकिन यह स्पष्ट रूप से दिखाई देनी चाहिए। ध्यान रखें कि पीडीएफ का आकार प्रति फाइल 50 एमबी से अधिक नहीं होना चाहिए। यह आप लोग कंफर्म कर लें कि जो भी आंसर शीट आप स्कैन करें वो कंप्यूटर पर बिल्कुल साफ-साफ दिखाई दे। उसके लिए आप 75 डीपीआई से ज़्यादा डीपीआई पे किसी भी चीज़ को स्कैन करें और जिससे कि अपलोडिंग फास्ट रहे, उसके लिए बहुत ज़्यादा डीपीआई आप चूज़ ना करें। मैक्सिमम 50 एमबी की फाइल ही अपलोड आप कर पाएंगे। उत्तर लिखने के लिए काले पेन का प्रयोग अनिवार्य है। आंसर्स केवल और केवल आप काले पेन से ही लिखेंगे, भले आप Examination सेंटर जाकर अपनी आंसर शीट जमा कर रहे हों। यदि अभ्यर्थी ने उत्तर पुस्तिका अपलोड कर दी है तो वह उत्तर पुस्तिका को फिर से उसी परीक्षा में अपलोड नहीं कर सकता है। यानी एक बार आप आंसर शीट अपलोड करने के बाद दोबारा से उसमें कुछ एडिटिंग नहीं कर सकते, इसलिए एक बार में ही आपको प्रॉपर फाइल अपलोड करनी है।
उपरोक्त निर्देशों के अनुसार उत्तर पुस्तिका अपलोड करने का अभ्यास करने के लिए 14 सितंबर को मॉक ड्रिल आयोजित की जाएगी। अतः सभी अंतिम सेमेस्टर डिप्लोमा इंजीनियरिंग के छात्र नियमित एवं एक्स एवं द्वितीय वर्ष डिप्लोमा फार्मेसी के छात्र नियमित एवं एक्स 14 सितंबर के पूर्व रजिस्ट्रेशन अवश्य करवाएं। सबसे बड़ी खास बात, आरजीपीवी आपको तैयारी करवा रहा है। आंसर शीट किस टाइप से अपलोड होंगी उसके लिए 14 सितंबर को मॉक ड्रिल है, इसलिए आप सभी लोग तैयार रहें। कौन सभी लोग? फाइनल सेमेस्टर के रेगुलर और एक्स स्टूडेंट्स जो कि इंजीनियरिंग डिप्लोमा के छात्र हैं और सेकेंड ईयर डिप्लोमा फार्मेसी के रेगुलर और एक्स स्टूडेंट्स, इन चीजों के लिए आपको तैयार रहना है। अब मैं अगर बात करूं offline diploma exam answer book cover page and additional page, ये यहाँ पर दिया हुआ है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये फाइल आपके सामने खुल जाएगी। ये फाइल आरजीपीवी ने आपको दे दी है। ये फ्रंट पेज आपकी आंसर शीट का बनने वाला है। इसमें पेपर कोड आप प्रॉपरली लिखेंगे, total number of pages used, ये बहुत ध्यान से आपको एग्जाम के बाद यानी आंसर शीट लिखने के बाद यहाँ पर बहुत ध्यान से एंट्री करनी है। अपनी ब्रांच, सब्जेक्ट का नाम, एनरोलमेंट नंबर, एग्जाम की डेट, एग्जाम का टाइम और सिग्नेचर आपके वही होने चाहिए जो कि आरजीपीवी में आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे यानी कि एनरोलमेंट के टाइम पे एंटर किए हैं। साइन अगर मिसमैच हुए तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। आंसर शीट्स के लिए इंस्ट्रक्शंस हैं। परीक्षार्थी इसी पृष्ठ से लिखना प्रारंभ करें, यानी इस पहले पेज के नीचे जो लाइन दी हुई है स्टार्ट राइटिंग फ्रॉम here, आपको यहीं से आंसर्स लिखना स्टार्ट करना है। उत्तर पुस्तिका में कोई भी पृष्ठ रिक्त ना छोड़ें। पीडीएफ फाइल का साइज छोटा एवं पठन योग्य होना चाहिए। आंसर शीट में कोई भी पेज आपको खाली नहीं छोड़ना है और पीडीएफ फाइल का साइज छोटा, कितना छोटा, 50 एमबी से कम होना चाहिए। एनरोलमेंट नंबर में किसी भी प्रकार की काट छाट ना करें, यानी यहाँ पर जो आप एनरोलमेंट नंबर लिखेंगे वो बिल्कुल साफ-साफ दिखना चाहिए, उसमें कोई भी कटिंग नहीं होनी चाहिए। परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका हेतु ए फोर साइज पेपर का केवल एक साइड ही उत्तर लिखने हेतु प्रयोग करें, यानी आपको ए फोर साइज के पेपर पर केवल एक साइड ही आंसर्स लिखने हैं, दोनों साइड यानी आगे पीछे बिल्कुल भी ना लिखें। प्रश्न का उत्तर समेकित एवं आधारभूत होना चाहिए, यानी आंसर्स प्रॉपर होने चाहिए, ऐसा नहीं कुछ भी लिख रहे हैं आप लोग। परीक्षार्थी इस पृष्ठ का प्रिंट आउट परीक्षा पूर्व ही निकालकर उत्तर पुस्तिका के प्रथम पृष्ठ के रूप में सभी प्रश्न पत्र में सम्मिलित करें, यानी जो भी लोग एग्जाम दे रहे हैं वो सब इस पेज का प्रिंट आउट एग्जाम से पहले ही निकाल लें और जितने भी एग्जाम आपको देने हैं उन सबकी आंसर शीट के पहले पेज के रूप में इसका इस्तेमाल होना है। तो यानी कि अगर आपको तीन पेपर देने हैं तो आप कम से कम तीन पेज तो इसका प्रिंट निकाल ही लें। मैं तो ये कहूँगा तीन की जगह आप पाँच निकाल लें, जिससे अगर कोई गलती हो जाए तो आप उसे ठीक कर सकें। परीक्षार्थी अनिवार्य रूप से कुल पृष्ठ की संख्या अंकित करें। इस पृष्ठ को प्रथम पृष्ठ के रूप में सम्मिलित कर शेष गणना की जावे। आपको पूरे के पूरे पेपर्स कितने आपने यूज किए हैं, कितने पृष्ठ यूज किए हैं, वो यहाँ पर आपको एंटर करने हैं और इस पेज को आप पेज नंबर वन काउंट करेंगे। इसके बाद सेकंड पेज को पेज नंबर टू लिखना है। ऐसा नहीं कि उसे पेज नंबर वन दें, ये वाला आपका पेज नंबर वन रहने वाला है। परीक्षा के प्रश्न पत्रों की उपलब्धता एवं उत्तर पुस्तिका को ऑनलाइन अपलोड की समस्त प्रक्रिया www.rgpvdiploma.in पर अवश्य रूप में पढ़ें। क्वेश्चन पेपर की अवेलेबिलिटी और आंसर शीट कैसे अपलोड करना है, इसके लिए वेबसाइट पर सारी डिटेल्स दी हुई है, जो कि मैंने इस वीडियो में आपको शुरुआत में समझाई है। उसको बहुत ध्यान से पढ़ लें और वीडियो ज़रूर देख लें। सभी पृष्ठों पर परीक्षार्थी पृष्ठ संख्या, एनरोलमेंट नंबर एवं पेपर कोड अवश्य रूप में अंकित करें। यानी आपको हर पेज पर पेज नंबर, एनरोलमेंट नंबर और पेपर कोड बहुत ध्यान से लिखना है। केवल ब्लैक बॉल पेन का ही उपयोग करें। आपको केवल ब्लैक बॉल पेन का ही इस्तेमाल करना है। यहाँ से आप लिखना स्टार्ट करेंगे और नेक्स्ट पेज ये आपको दिया हुआ है, यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर आप लिखेंगे, यहाँ पेपर कोड और ये पेज नंबर। आप अगर चाहें तो फ्रंट पेज के लिए इसका प्रिंट निकाल सकते हैं, जो कि कंपलसरी है, और सेकंड पेज से लेके और आखिरी के पेजेस तक का इन पेजेस का प्रिंट आउट आप निकाल सकते हैं। इससे आपकी आंसर शीट पूरी की पूरी एज पर आरजीपीवी हो जाएगी। अब एक खास बात, पेजेस को स्टेपल मत करिएगा, क्योंकि स्टेपल होने के बाद पेजेस को स्कैन करने में दिक्कत आएगी। पेजेस को स्कैन अच्छे से करिएगा, कैमरा बिल्कुल मत हिलाइएगा। पेजेस स्कैन ऐसे होने चाहिए कि आपकी राइटिंग अच्छे से पढ़ाई में आ रही हो। बहुत ज़्यादा डीपीआई पे स्कैन नहीं करना है और बहुत कम डीपीआई पे भी स्कैन नहीं करना है। 75 डीपीआई से ऊपर डीपीआई पे आपको अपने आंसर शीट को स्कैन करना है और 300 डीपीआई से नीचे आपको अपनी आंसर शीट को स्कैन करना है। इसलिए मेरा सजेशन है कि आप लोग 200 डीपीआई पे अपनी आंसर शीट को स्कैन करें। लास्ट नोटिस है, online exam 2020 theory marks are available in students login. इसके लिए मैं अलग वीडियो लेके आऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।